हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए वीडियो में। दोस्तों, वैसे तो आपने अब तक दुनिया में कई रहस्यों के बारे में सुना ही होगा। व्यस्त सड़कें, गलियां और छोटी बड़ी इमारतें जहां हो तो हमारे दिमाग में कोई ना कोई शहर ही आता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे अजब शहर के बारे में बताएंगे जो सिर्फ एक बिल्डिंग में बसा हुआ है। मित्रों, अमेरिका के उत्तरी राज्य Alaska में Whittier नामक एक अनोखा शहर है, जहां आपको किसी से मिलने के लिए कहीं निकलने की जरूरत नहीं पड़ती। पहाड़ी से घिरे इस शहर को वर्टिकल टाउन के नाम से जाना जाता है। दरअसल इस जगह का इस्तेमाल अमेरिका के सैनिक एक पड़ाव के रूप में किया करते थे। यहाँ रुककर सैनिक Alaska के अंदरूनी हिस्सों में जाने की तैयारी करते थे। साल 1948 में अमेरिकन मिलिट्री ने अपने सैनिकों को ठहरने के लिए दो इमारतों का निर्माण किया था, जिसमें से एक इमारत साल 1964 में आए भयंकर भूकंप के दौरान क्षतिग्रस्त हो गई थी, जिसके बाद इसे खाली कर दिया गया और दूसरी इमारत को यहाँ के आम नागरिकों को सौंप दिया गया। शहर के सारे नागरिक इस पूरी इमारत में रहने लगे। मित्रों, इस 14 मंजिली इमारत में 150 दो और तीन बेडरूम के कमरे हैं, जिसमें 214 से भी ज्यादा लोग रहते हैं। इमारत में रहने के लिए यह कमरे पहली मंजिल से शुरू होते हैं। ग्राउंड फ्लोर पर बाकी की सारी सुविधाएं मौजूद हैं, जैसे कि पुलिस स्टेशन, हॉस्पिटल, दुकानें, laundry, post office, play area, hotel और एक स्कूल। और हाँ, सबसे खास बात, यहाँ के बेसमेंट में एक चर्च भी मौजूद है। मित्रों, इमारत के पीछे मौजूद स्कूल का रास्ता एक बंद गलियारे से होते हुए जाता है, ताकि यहाँ के बच्चे बिना इमारत के बाहर निकले स्कूल जा सके। यह बंद रास्ता इन्हें ठंड से बचाता है और यहाँ मौजूद भालुओं से भी, जो कभी-कभी भटकते हुए यहाँ पहुँच जाते हैं। इस शहर में आने जाने के लिए सिर्फ एक ही सड़क है जो टू इन वन है, यानी रेलवे और बाकी गाड़ियां दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एक ही सड़क होने के कारण इसे हर आधे घंटे के बाद आने वाली गाड़ियों के लिए नियंत्रित किया जाता है। शहर में एक बंदरगाह और एक छोटी सी हवाई पट्टी भी है, जिनका इस्तेमाल बहुत कम किया जाता है। मित्रों, इस शहर में ठंड काफी ज्यादा होती है, पर बाहर किसको निकलना है, क्योंकि लोगों के ऑफिस भी इसी इमारत में मौजूद है, जिससे इनका काम भी नहीं रुकता। यही नहीं मित्रों, ग्राउंड फ्लोर पर एक वेजिटेबल गार्डन भी मौजूद है, जहां ये लोग अपनी मनपसंद सब्जियां उगाते हैं और इसकी देखरेख यहाँ के बच्चों के हाथों में है। अपनी अनोखी विशेषताओं और प्राकृतिक सौंदर्यताओं की वजह से हर साल हजारों की संख्या में यहाँ पर्यटकों को अपनी ओर खींचता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।